लो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चानल वेलनेस अन ब्यूटी एम शबाना आज मैं आपको बताऊंगी कि ओपन पोर्स को कैसे बन किया जाए और कैसे इसको क्लॉप किया जाए वह आज रेमेडी में आपके साथ शेयर करूंगी काईस यह रेमेडी 100% वर्क करती है बहु बहुत ही कम वर्क में आप देख पाएंगे कि कितनी जल्दी आपके पोर्स बंध हो गए है फ्रेंड्स रेमेडी शुरू करने से पहले मैं आपको बताऊंगी कि ओपन पोर्स होने की रीजन क्या है सबसे पहला रीजन तो इसका एजिंग है जैसे आपकी एज बढ़ती है पोर्स ओपन होते जाते हैं सब्सक्राइब गए हैं अएज तो इसका बहुत को बहुत जाह एजिएक बहुत जाल सी ए चेहरा को बहुत लिखता है और एक होता है कि combination skin वालों को भी यह problem होती है बट जिसकी T-zone में actually देखा गया है कि बहुत ज़्यादा oil निकलता है तो आज मैं आपको जो रहे में बता रही हूँ 100% effective है आप प्लीज इसको try कीजिए और मुझे comment करके बताईए कि आपको कैसे result मेरे है चलिए start करते है वीडियो सबसे पहले हमें एक बावल लिया है उसमें हम एलोवेरा जेल मिलाएंगे मैं हाफ टेबल स्पून लिया है आप देख सकते हैं उसके बाद इसमें मैं डालूँगी वैसलिम पैट्रोलियम जैली फ्रेंट से भी मैंने हाफ टेबल स्पून लिया है उसके बाद मैं डालूँगी वाइटमीन एक दो कैपसल और यह आपको किसी भी केमिस्टोर पर बहुत एजी ली मिल जाएगी इसको अच्छी तरह से मिला ले जब भी आपको इसको अप्लाय करना है तब इसको नया बनाएं इसको रेफिजरेटर में स्टोर करके ना रखें जब यह आपको इसको नया बनाएं गाईस अब देख सकते हैं इस तरही के इससे दिखेगा उसके बाद आपको ओपन पॉर्स की प्रॉबलम जहां जहां है इसको एसे थोड़ा से लेना है और आपको सोने से पहले इसको अक्सर देखा गया है कि जो नोज होती है हमारे उसके साइड कॉर्नर में हमको ऑईल बहुत ज्यादा निकलता है वहां पर पॉपन पॉर्ट की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा होती है तो हमको एसे सर्क्लों मोशन में अच्छे से में मसाज करना है एक पांच मिनिट के लिए करें उसके बाद इसको रायतर ऐसी ही छोड़े सुबा उठके नॉमल वोटर से अपना चेहरा दोलीजिए गाईज ए रेमेडी जो है हंडिट परसन वर्क करती है मेरा एक्सपीरियंस है आई होप आपकी वीडिय आपको अच्छी लगी हो और आपके लिए यूस्फुल रहे हो अगर अच्छी लगी तो से लाइक कीजिए शेर कीजिए कॉमेंट कीजिए और प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल बटन पर क्लिक कीजिए का कि मैं कोई भी वीडियो रहो सबसे पहले नोटि झाल